प्रश्नावली एक दशमलव एक कक्षा दसवीं का पहला प्रश्न है। निम्नलिखित संख्याओं का एचसीएफ ज्ञात करने के लिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग कीजिए। इसका पहला पार्ट है 135 और 225 का एचसीएफ हमने निकालना है। तो हम क्या करेंगे, जो बड़ी संख्या है, बड़ी संख्या क्या है इसमें? 225 को हम भाग करेंगे 135 से। 135 में 270 हो जाएगा, जो ज़्यादा हो जाएगा तो हम यहाँ लिखेंगे एक, ये आएगा आपका 135, बचेगा पाँच से पाँच गया ज़ीरो, बारह में से तीन गया नौ। फिर आपका क्या करना है, उसको आया शेष हमारा ज़ीरो नहीं आया अभी, शेष जब तक ज़ीरो नहीं आता तब तक हमने भाग करते जाना है, लेकिन भाग सिंपल नहीं करना है। अब हमने क्या करना है, नब्बे से हमने भाग देना है एक सौ पैंतीस को, यानी कि एक सौ पैंतीस हमने यहाँ लिखना है, नब्बे का नब्बे पाँच, फिर बचा आपका तेरह में से नौ गया चार। अब क्या करना है, पैंतालीस से हमने भाग देना है किसको, नब्बे को। यहाँ देखिए पैंतालीस गुना हो गया आपका नब्बे। अब हमारा कितना आ गया शेष, शून्य। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, दो सौ पच्चीस बराबर है एक सौ पैंतीस गुना एक जमा एक सौ पैंतीस गुना एक जमा नब्बे, फिर आया आपका एक सौ पैंतीस। एक सौ पैंतीस क्या होगा आपका, एक सौ पैंतीस है आपका नब्बे गुना एक जमा पैंतालीस, नब्बे गुना एक जमा पैंतालीस। अब क्या है आपका नाइन्टी, ये देखिए नाइन्टी आया, नाइन्टी बराबर है क्या होगा आपका पैंतालीस गुना दो, पैंतालीस गुना दो जमा जीरो। अब शेष क्या आ गया आपका ज़ीरो। तो आपका इसका जो एच सी एफ है, किसका एच सी एफ जो आपका है एक सौ पैंतीस और दो सौ पच्चीस का, वो कितना है आपका फोर्टी फाइव, राइट। अब आया आपका सेकंड पार्ट, सेकंड पार्ट है आपका एक सौ छियानवे का और वन एक सौ छियानवे, वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स और thirty eight thousand two hundred twenty, thirty eight thousand two hundred twenty का भी एच सी एफ निकालना है। तो उसका सेम वही प्रोसीजर, क्या करेंगे हम पहले यहाँ करेंगे, हम बड़ी संख्या लिखेंगे। बड़ी संख्या क्या है आपकी, ये आपका अठतीस है, अठतीस हज़ार दो सौ बीस। तो ये आ गया अठतीस हज़ार दो सौ बीस को आपने भाग देना है पहले किससे, वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स से। तो इसको देखिए वन नाइन जो है अप्रॉक्सीमेट दो के बराबर है। फिर दो से हम भाग करेंगे, दो एकम दो, पहला अंक देखेंगे दो दूना चार, तो चार क्या हो जाएगा ज़्यादा, इसलिए हम क्या करेंगे पहले भाग एक से ही करेंगे। ये आएगा आपका वन हंड्रेड एंड नाइन्टी सिक्स। फिर बारह में से छः गया, रह गया आपका छः, और यहाँ रह गया था सात, सत्रह में से नौ गया, रह गया आपका आठ और एक में से दो में से एक गया, रह गया आपका एक। ये कैरी नीचे उतारा दो। अब देखिए, ये दो दो गुना नौ कितना होता है? अठारह। तो इनके अगर हम ज़्यादा देते हैं तब भी ये अठारह के ही आ रहा है। तो जो करेंगे वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स तो दो से कम था, वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे नौ से। छः नौ चौवन का चार, हासिल लगी पाँच, नौ नौ इक्यासी और पाँच छियासी का छः, हासिल लगा आठ, नौ एकम नौ और आठ सतारह। तो यह है आपका सत्रह सौ चौंसठ। अब देखिए क्या बचा, बारह में से चार गया, रह गया आपका आठ, और पंद्रह में से छः गया, रह गया आपका नौ, और सात में सात गया ज़ीरो, एक में से एक गया ज़ीरो, बचा नौ। अब है नाइन, तो दो, ये अप्रॉक्सीमेट दो है ना, वन पॉइंट नाइन में अप्रॉक्सीमेट इक्वल टू टू, इनकी ये दो है, दो को हमने भाग करना है, दो चौके आठ, दो पंजे दस, दो पंजे दस हुआ, लेकिन दस हो गया ज़्यादा, लेकिन ये भी तो कम था, तो हम करेंगे इसको, यहाँ नाइन आएगा, नाइन से हमने मल्टीप्लाई किया था। आगे करते हैं फाइव से, one ninety six into five, पाँच छः तीस की ज़ीरो, हासिल लगी तीन, पाँच पैंतालीस, तीन अड़तालीस का आठ, हासिल लगी चार, पाँच पाँच और चार नौ, ये आपका नौ सौ अस्सी। तो आपका शेष कितना बचा? ज़ीरो। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं? Three eight comma two two zero is equal to कितने किससे भाग किया था हमने? One hundred ninety six into one hundred ninety five plus zero. ये देखिए, अब शेष क्या बचा आपका? ज़ीरो। तो इसका एच सी एफ क्या है इन दोनों का? H C F of three eight comma two two zero comma one hundred and ninety six का क्या होगा? क्या होगा इसका? वन हंड्रेड एंड नाइन्टी सिक्स, क्योंकि वन हंड्रेड नाइन्टी सिक्स से भाग देने पे ही हमारा शेषफल जो है वो ज़ीरो हो गया है। थर्ड पार्ट है आठ सौ सतासठ और दो सौ पचपन। दो सौ पचपन हमें दो संख्याएं दी गई हैं, हमने निकालना है इसका एच सी एफ यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करते हुए निकालना है एच सी एफ। तो हम वही तरीका अपनाएंगे क्या कि बड़ी संख्या क्या है यहाँ पे आठ सौ सतासठ, इसको हम भाग करेंगे किससे? छोटी वाली संख्या से, दो सौ पचपन से। दो सौ पचपन तो दो सौ पच्चीस है ये देखिए, पच्चीस तीन पचहत्तर, दो अंक दें, पच्चीस तीन पचहत्तर, तो तीन से मल्टीप्लाई हो जाएगा। दो सौ पचपन गुना तीन, तीन पंजे पंद्रह का पाँच, हासिल लगिए, तीन पंजे पंद्रह एक सौ लगा छः, हासिल लगिए, तीन दूनी छः और एक सात, तो आया आपका सात सौ पैंसठ। बचा दो, सात में से पाँच गया दो, छः में से छः गया ज़ीरो, आठ में सात गया एक। अब आया आपका दो सौ पचपन। क्या करते थे हम, इससे हमने भाग देना है इस संख्या को, तो एक सौ पच, एक सौ दो का डबल क्या होगा, दो सौ चार गुना दो बराबर है दो सौ चार, पाँच में से चार गया एक, पाँच का पाँच, दो में से एक गया ज़ीरो। अब क्या बचा आपका? हंड्रेड एंड टू। अब हमने क्या करना है, इस इक्यावन से हमने भाग देना है एक सौ दो को। ये प्रोसेस तब तक करना है जब तक कि हमारे पास शेषफल जो है शून्य ना आ जाए। तो एक सौ पचपन दूना इक्यावन दूना क्या होता है? एक सौ दो। शेष कितना आ गया? ज़ीरो। और हम इसको कैसे लिख सकते हैं? आठ सौ सतासठ बराबर है दो सौ पचपन गुना तीन। दो सौ पचपन गुना तीन जमा कितना था? एक सौ दो। उसके बाद आपका क्या आया? हमने किसको भाग किया? दो सौ पचपन को। दो सौ पचपन बराबर है एक सौ दो गुना दो जमा कितना है? इक्यावन। आगे क्या बचा आपका? अब है भाग कितना है? एक सौ दो। एक सौ दो बराबर है इक्यावन गुना दो जमा शून्य। अब शेष कितना है हमारा? शून्य आ गया। इनके जो एच सी एफ़ है हमारा आठ सौ सतासठ और दो सौ पचपन का, वो कितना आएगा आपका? Fifty one. इस तरह से इन प्रश्नों को हल करना है। बहुत ही आसान है ये, मुश्किल नहीं है।